Hello friends, welcome to Nand Kishore Classes. आज का lecture बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम Number Series के डिफरेंट टाइप्स कवर करेंगे, थ्री डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस करेंगे और एंड तक lecture अटेंड करिएगा। फर्स्ट टाइप हमारे सामने है, बड़े ध्यान से इस क्वेश्चन को देखिए। 4 7 11 18 29 47, then space is there, we need to find this missing number. आप भी जल्दी से अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए और देखते हैं इस क्वेश्चन को करना कैसे है। सबसे पहले क्या करते हैं, इन गैप्स को स्टडी करते हैं। गैप्स को स्टडी करने का मतलब 4 और 7 में डिफरेंस कितना है, 3 का, 7 और 11 में 4 का। तो यही गैप्स देखते हैं। 11 और 18 में 7 का गैप है, 18 और 29 में 11 का गैप है, 29 और 47 में 18 का गैप है। तो ना ये गैप्स किस किस तरह से हैं, इनको देखना जरूरी है, समझना जरूरी है। कोई पैटर्न बन रहा है कि नहीं बन रहा वो भी देखना पड़ेगा। यहां पर देखिए पैटर्न क्या बन रहा है। मैंने सोचा कि ये 3 और 4 को ऐड करते हैं तो नेक्स्ट वैल्यू 7 बन रही है, 4 और 7 को ऐड करते हैं तो नेक्स्ट वैल्यू 11, 7 और 11 को ऐड करते हैं तो नेक्स्ट वैल्यू 18। तो नेक्स्ट वैल्यू क्या होगी, 11 और 18 को ऐड करके नेक्स्ट वैल्यू बनेगी 29। तो बड़े इंटरेस्टिंग पैटर्न है। 3 4 मिलाकर 7 बना, 4 और 7 मिला के 11, 7 और 11 मिला के 18, 11 और 18 मिला के 29। और अब क्या करना है, 47 में यही 29 ऐड कर दो, 47 में 29 ऐड कर दीजिए जी, तो हमारा आंसर क्या आएगा, 76 आएगा। तो यहां पर 76 आने वाला है जी, क्योंकि यही गैप का मतलब क्या है, वही तो ऐड किया ना, 4 प्लस 3 7 है, 7 प्लस 4 11 है, 11 प्लस 7 18 है। तो ऐसे करते करते 47 में 29 ऐड किया तो 76। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर 76 है। नेक्स्ट Series देखते हैं। हाँ जी, ध्यान से देखिए, यहां पर इसके पैटर्न को अगर स्टडी करेंगे तो बहुत ही इजी पैटर्न बनेगा। गैप्स चेक करते हैं, 2 और 6 में कितना गैप है, 4 का, 6 और 12 में 6 का, 12 और 20 में 8 का। तो बढ़ते जाइए इसी तरह से, तो आगे कितना गैप होना चाहिए, 10 का गैप होना चाहिए। कैसे पता चला, बहुत इजी था। 2 का डिफरेंस आ रहा है नीचे, देखो 4 6 8 9, ऑब्वियसली it will be 10। तो यहां पर आंसर 20 प्लस 10 20 plus ten is thirty, that means यहाँ पर 30 होना चाहिए। चेक कर सकते हो आगे, 10 के बाद अगला गैप 12 का होगा तो 30 प्लस 12 42 बनेगा। तो इस पार्ट का आंसर कितना आया, 30 आया। I hope ये समझ आया होगा। चलिए नेक्स्ट Series पे चलते हैं। चलिए इस पैटर्न को देखते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग पैटर्न है। अब ये उस तरीके से होने वाला क्वेश्चन नहीं है। आप जल्दी से खुद भी सोचिए कि इसमें ऐसा क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर एक वैल्यू बड़ी है, फिर 7 छोटी वैल्यू आ जाती है, 24 के बाद 19 आता है, फिर 9 आ जाता है। ये कुछ गड़बड़ सी लग रही है, राइट? एक जैसा पैटर्न लग ही नहीं रहा है। तो फिर इसमें क्या करना होगा, जबकि ये बहुत ईजी है। ये देखिए, इन तीनों को देखिए ध्यान से, 17 में 7 ऐड किया तो 17 में 7 ऐड किया, नेक्स्ट वैल्यू 24 बन रही है ना, बिल्कुल बन रही है। चलिए आगे वाला देखिए, 19 से लेकर यहां तक 19 में 9 ऐड करते हैं तो 28 बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है। और ये लास्ट में देखो 27 में 10 ऐड किया तो 37 भी बन रहा है। मतलब ये दोनों को ऐड करके नेक्स्ट वैल्यू बननी चाहिए, ये वाली वैल्यू। और अगर ये वाली वैल्यू देखी जाए, 8 में क्या ऐड करेंगे कि 31 आए, तो जी 23, क्योंकि 23 प्लस 8 क्या होता है, 31 होता है। तो मेरे इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर क्या आएगा, 23 आएगा जी। तो है ना, ये डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन था। तो आज हमने 3 टाइप्स डिफरेंट हमने स्टडी की। I hope आपको वो तीनों समझ आ गई होंगी। और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.